उर्दु जी के वोल्ड में माजदा महरिन आप तमाम सामीनों नाजरीन का हैरम कदम करती हूँ दोस्तों हर उसकी तरह हम एक नए वीडियो के साथ आपके हिदमत में हाज़रू हूँ जिसका मौज़ो है मसनवी गुलजारे नसीम तो चलिए हम शुरू करें मसनवी गुलजारे नसीम दबिस्तान लगनव का एक अहम कारनामा है एक पंडित दियाशंगर नसीम की लिखी हुई एक इश्किया मसनवी है इस मसनवी का असल किस्सा इजटुला बंगाली ने 1722 इस्वी में किस्सा गुल बकावली के नाम से फार्सी जबान में तखलेक किया था जिसको 1803 इस्वी में निहालचंद लाहोरी ने गिल्गृस्ट की फर्माईश पर मजहबे इश्क के नाम से उर्दु नसर में मुन्तकल किया और फिर इस किस्से को पंडित दियाशंगर नसीम ने 1849 इस्वी में मसनवी के रूप में पेश किया इस मसनवी को पहली बार रशीद खसन हान ने मुरत्ब किया पहले ये बहुत तोवील थे और फिर अपने उस्ताद खौजा आईदर अली आतिश के हिदायत पर नसीम ने मसनवी को मुक्तसर बना दिया आईए दोस्तों जरा उसके खुसूसियाद पर नजर डालते हैं मसनवी माखौल की अकासी की गई है यानि लक्नव की आईश्वश्रत का माखौल को पेश किया गया है मसनवी गुलजार नसीम में मर्दाना किरदार बराये नाम है हर तरफ औरतों की रेलभाई नजर आती है यानि दिल पर हिमाला देवनी उनकी बेटी महमूदा बकावली जमीला परी रूहभजा परी रानी चंद्रावद वाईरा निस्वानी किरदार ज्यादा नजर आते हैं उर्यानी भी इस मसनवी का एक अहम हुसूसियात है यानि आशिक मा माशूग के विसाल का हाल नसीम बहुत लुतुफ लेकर बायान किया गया है मिसाली तोर पर बकावली के गहरी नीद सोने का मनजिर देखिए पर्दा जो हिजाब सा उठाया आराम उस परी को पाया बन उसकी जो चुशम नर्गिस दी चाती कुछ-कुछ गुली हुई थी सिम्टी दी जो मुखरिम उस कमर की बर्जूम पे से चांदनी थी सर की लप्ते थे जो बाल करोटों में मिलका गई थी कमर लटों में मसनवी गुल्जार नसीम सादा सलीस और आम फहम जबान में लिकी गई है तश्बीहात वश्तिहारात का इस्तामाल भी किये हैं लेकिन उसके समचने में कोई दुश्वारी नहीं है सबसे अहम खुसूसियत रियायत लबजी का कश्रत से इस्तामाल हैं और इसमें इखतिसार पाया जाता है नसीम मसनवी गुलजारे नसीम लिखी तो एह खास तोवील थी उनके उस्ताद आतिश ने शागर्द को हिदायत की के मसनवी को मुखतसर किया जाए और उन्होंने अपनी कादरुल कलामी की वजह से इसमें बड़ी हद तक काम्याब हुए कई कई शियरों के मजमून को उन्होंने एक एक दो दो शियरों में समू दिया जिससे एमसनवी इजाज व इखतिसार का नमूना बन गई शाली तोर पर देखिए बादशा के दो मुखतसर सवाल और बकावली के मुखतसर जवाब पूचा के सबब, कहा के किसमत, पूचा के तलब, कहा कनाद बकाउल फर्मान फतख पूरी, इसमे किरदार निगारी, जजबात की मसवरी और तसलसले बयान की कमवबेश वो सबी हूबिया हैं जो एक अफसानवी मसनवी के लिए जरूरी हयाल की जाती हैं लेकिन उसकी दिलकश का राज दरसल उसकी रंगीन बयानी, माना आफरीनी, किनायाती असलोब, लबजी सनाई और इजाज नवेसी में पोशीदा है उन आवसिफ में भी इखतिसार व इजाज का वस्फ इम्तियाजी निशान की हैसियत रखता है प्रफसर इखतिशाम हुसेइन ने मसनवी गुलजार नसीम को शायराना और फनकाराना तखलीक का मुजिजा कहा है रशीद अखमद सिद्दीकी ने इस मसनवी के बारे में लिखा है कि शियर व शायरी के जिन पहलों के इतिबार से लकनव बतनाम है गुलजार नसीम ने उनी पहलों से लकनव का नाम उँजा किया जबान को शायरी और शायरी को जबान बना देना कोई आसान काम नहीं दोस्तों देखते हैं मस्नवी गुलजारे नसीम का आहम किरदार मस्नवी का हीरो ताजल मुलूग है जो यूरोप का बादशा सुल्तान जीनल मुलूग का बेटा था और एक अहम किरदार है दिलबर एक देव भी है और देव की बहन हिमाला हिमाला की काईद में एक लड़की थी महमूदा इस मस्नवी की हिरोईन है बकावली बकावली की मा जमीला भी एक अहम किरदार है और उसकी बहन रोहफजा और एक आहम किरदार है राजा इंद्र चित्रसेन की बेटी चित्रावद भी इस मस्नवी के एक आहम किरदार है दोस्तों अब हमें इजाज़त दीजिए जल्दी मिलूँगा एक नए वीडियो मस्नवी गुलजारे नसीम के खुलासा के साथ